हरो फिरेंट बावा फेशन बुटिक में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं एस्टीम परेश के बारे में बताऊँगा जो परेश में यूज करता हूँ दोस्तो ये परेश काफी अच्छी परेश है अगर आप बुटीक का काम करते होंगे तो ये प्रेस आपके लिए बेस्ट है इस प्रेस से दोस्तों आप बहुत ही असानी से बहुत जल्दी प्रेस कर लेते हैं और इसका ये फाइदा है ये प्रेस से कपरे जो आपके जल जाते हैं वो कपरे कभी नहीं जलेंगे और इसे एस्टीम निकलता है तो कपरे पे रिंकल बहुत ही असानी से साफ हो जाता है आप इसे ऑन-लाइन ऑफ-लाइन दोनों ही पर्चेश कर सकते हैं तो चलो वीडियो को देखते हैं हेलो फ्रेंड यह स्टीम प्रेस है स्विच दबाते ही बहुत तेज एस्टीम निकलता है जिसे कपरे बहुत ही जल्दी और बहुत असानी से प्रेस हो जाती है देखिए किस तरह से इस्टीम निकलती है दोस्तो यह प्रेस मार्केट में असानी से मिल जाती है और ऑन-लाइन भी आप पर्चेश कर सकते हैं दोस्तों यह इसानि का पा कुल का यहां पान का टंकी जिसमें 3 लिटर पानी आती है और यहां सब पॉनी का फोलो कमज़ाधा कर सकते हैं और हो इस पानि को हमने इस तरह से सेटिंग कर रखा है ताकि प्रेस में असानी स्पॉन आए और यह पावर प्लक हमने यहां पर इसका स्विच लगा रखा है और दोस्तों इसका जो एस्टेंड है यह अलमुनियम का है जो की काफी बठिया है और नीचे पॉंटर हिट नहीं होता है इस पर गिरीब बना करेंगे तभी एस्टीम होगा और यहां पर दोस्तों प्रेस हिटिंग का एक सिले के पांच तक पॉंट दिया हुआ है आपको जितना हीट चाहिए आप उतना इसे साब्स कर सकते हैं और दोस्तों इसके नीचे का यह बूट जब प्रेस करते करते इसका प्लास्टिक नीचे से घिस जाए या खराब हो जाए तो आप आसानी से इस तरह से खोल कर खड़ी सकते हैं और नीचे यह प्लास्टिक है जो कि कपड़े को जलने से बचाता है और यह पूरा एलमुनियम का है और यहां से एस्टीम निकलता है और इसमें एलमुनियम की बज़ा से जंग नहीं पकरेगा क्योंकि एस्टीम निकलता है यहां से और यह स्विच ओन है जब स्विच ओन होगा तभी आप स्विच प्रेस करेंगे तो एस्टीम निकलेगा नहीं तो नहीं निकलेगा दोस्तों प्रेस का वेट नॉर्मल है ज्यादा नहीं है और यहां पर पॉनी के पाइप मे ज्यादा दिन तक चले और यह सोले नाइट वालव है इसी में पानी जाता है दोस्तों यहां से प्रेस का में स्वीच है जो कि अभी ओन है और यह आटोमेटिक प्रेस है और यहां से अंगोठे के पास इसका स्वीच है जो कि आप यहां से दबाएंगे तो बहुत तेज कम समय में कर सकते हैं वीडियो पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है